अब हम कर लेते हैं एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल टॉपिक विच इज़, लेकिन उसकी Ride Quality बहुत ख़राब सी फील होती है। ये बैलेंस सबसे पहली बार एंडेवर में आया था। वीडियोस देखी होंगी जिसमें बहुत टेढ़ी मेढ़ी काट के वो पलट जाती थी। अगर आपने सामने वाली गाड़ी को कुछ ज़्यादा ही फोड़ दिया तो आपके नंबर कट जाते हैं। तो बेसिकली कुछ लोगों को ये लगता होगा कि सिर्फ एडास के ना होने से स्कॉर्पियो को वहाँ पे ज़ीरो एन कैप मिला है, बट नहीं। तो आज हम उस गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं जो हमेशा सुर्खियों में बनी रहती है। कभी उसमें कोई बहुत बड़ा इशू आ जाता है, कभी कोई एक्सीडेंट हो जाता है, कभी वो फाइव स्टार रेटिंग ले आती है, कभी एकदम ज़ीरो स्टार रेटिंग ले आती है। लेकिन उसके अभी भी बहुत यूनिट सेल हो रहे हैं। ओवरऑल मार्केट में बारह तेरह हज़ार यूनिट्स के आसपास भी कभी कभी चले जाते हैं। So that is Scorpio N and मैंने इसका diesel automatic two wheel drive मतलब रियर व्हील ड्राइव वेरिएंट चलाया है। And let's talk everything about it. तो सभी कुछ मैं इसमें शेयर करूंगा। बस एक थोड़ी सी चीज़ है, हार्ड कोर ऑफ रोडिंग ऑब्वियसली मैंने अभी इससे नहीं करी है, उसकी भी वीडियो जल्दी आ जाएगी। लेकिन लेट्स टॉक अबाउट इट कि स्कॉर्पियो एन में आपको बेसिकली क्या क्या मिल जाता है। मैं चैप्टर कोड्स बना दूंगा, अगर आपको डायरेक्टली जाना है तो आप उस पर चले जाना। और ये रिव्यू बहुत ही एक्सटेंसिव रहने वाला है और इसमें मैं टेक्निकल टर्म्स भी यूज़ करूंगा। अगर आपको इसी तरीके के बाल की खाल निकालने वाले रिव्यूज़ पसंद आते हैं तो subscribe to this channel. Let's see Scorpio में हमें क्या क्या मिल जाता है। देखिए मेन मुद्दे पे आ जाते हैं। तो सबसे पहले हम Safety इसकी डिस्कस करेंगे और मैं आपको कुछ टेक्निकल चीज़ें बताऊंगा जिस वजह से पहले इसके फाइव स्टार्स आए और उसके बाद ए एन कैप में, मतलब ऑस्ट्रेलियन एन कैप में इसके ज़ीरो हो गए। तो महिंद्रा ने जिस तरीके से स्कॉर्पियो डेवलप करी वो डेवलप करी जी एन कैप में फाइव स्टार लेने के लिए, वो ले आई फाइव स्टार। ऑस्ट्रेलियन कैप में तीन चार और ऐसे टेस्ट होते हैं जो जी एन कैप में नहीं होते या फिर उस हिसाब से गाड़ी नहीं बनी। अब हम बात करते हैं उन टेस्ट के बारे में, थोड़ा सा मैं ब्रीफली आपको समझा दूं। तो बेसिकली कुछ लोगों को ये लगता होगा कि सिर्फ एडास के ना होने से स्कॉर्पियो को वहाँ पे ज़ीरो एन कैप मिला है, बट नहीं, एडास ना होना एक सिंगल क्राइटेरिया है, और भी क्राइटेरियाज हैं। अब जैसे मैं सिंपल सी आपको चीज़ बता दूं कि जी एन कैप में एक फोर्टी परसेंट बैरियर पर लड़ाई जाती है गाड़ी, लेकिन ए एन कैप में दो अलग टेस्ट होते हैं। एक कि एक मूवेबल बैरियर, एक गाड़ी के तरीके का बैरियर होता है उसमें लड़ती है, और एक एक वॉल होती है उसमें सीधे जाके लड़ा देते हैं, मतलब फुल फ्रंटल टेस्ट। तो ये दो चीज़ें अलग हैं जी एन कैप से। अब इसमें फाइंडिंग्स क्या आई, तो ऑस्ट्रेलियन एन कैप में एक बहुत थोड़ा बेवकूफ़ी का क्राइटेरिया है, वो ये है कि जब मूवेबल बैरियर से गाड़ी लड़ाई जाती है तो उस छोटी गाड़ी में कितना नुकसान हुआ ये भी टेस्ट करा जाता है। अगर आपने सामने वाली गाड़ी को कुछ ज़्यादा ही फोड़ दिया तो आपके नंबर कट जाते हैं, जो स्कॉर्पियो एन के कट गए क्योंकि उसने काफ़ी नुकसान कर दिया होगा, उसके काफ़ी मार्क्स कटे। दूसरी चीज़ ये जो उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है उन लोगों के लिए जो पीछे सीट बेल्ट नहीं लगाते। हाँ, आप में से वो लोग जो पीछे सीट बेल्ट नहीं लगाते उनके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि पीछे सीट बेल्ट जब लगाते हैं तो उसमें ये जो चेस्ट एरिया है यहाँ पे अच्छा खासा नुकसान देखा गया है पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए। अब ये पीछे वाले पैसेंजर्स की सीट बेल्ट जी एन कैप में टेस्ट ही नहीं होती है, ये स्कोर से बाहर आ गया। और जो चीज़ कोर्स से बाहर आई है वो ये है कि जो विप्लैश टेस्ट होते हैं उसमें हेडरेस्ट की Performance पुअर रही है, तो ये चीज़ें महिंद्रा ने टेस्ट ही नहीं करी, राइट। इस वजह से ये एन कैप में उभर के सामने आई। एक और मैं आपको चीज़ बताता हूँ जो कोर्स से बाहर है, वो ये है कि एन कैप देखता है कि अगर आपकी सेवन सीटर गाड़ी है तो आपका जो एयरबैग कवरेज है वो पीछे तक होना चाहिए, साइड कर्टन एयरबैग्स का। तो इस वजह से क्या हुआ कि XUV700 में तो कर्टन एयरबैग्स पीछे तक जाते हैं, लेकिन बहुत से लोगों को, आप लोगों को नहीं पता होगा कि कर्टन एयरबैग्स स्कॉर्पियो में पीछे तक नहीं जाते। तो ये सारे रीजंस हैं जिस वजह से इसको ज़ीरो स्टार आए हैं। अब मेरी चीज़ क्या है, दो तीन चीज़ें इसमें सुधारनी चाहिए महिंद्रा को, चाहे जी एन कैप उसको टेस्ट नहीं करता तब भी। पहली चीज़ ये कि हेडरेस्ट का प्रोटेक्शन सुधारना चाहिए, चाहे आगे हो पीछे हो, नेक में बहुत जोर आता है। दूसरी चीज़ ये कि जो पीछे बंदा बैठा है उसकी सीट बेल्ट भी तो काम आए उसको, अगर वो पहन रहा है तो। क्या आपको एक चीज़ पता है कि पीछे वाले सीट्स में प्रीटेंशनर तो मैक्सिमम इंडियन कार्स में नहीं आता है। तो इसी वजह से ये जो सारे टेस्ट होते हैं इसमें हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है कि ये गाड़ी सेफ है ये नहीं सेफ है। बहुत सारे टेस्टिंग क्राइटेरिया ऐसे होते हैं जब वो टेस्ट ही नहीं होंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपकी गाड़ी फुल्ली पर्टिकुलरली सेफ है कि नहीं है। तो इसलिए ये मजाक उड़ाना और ये सब ट्रोल करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सेम गाड़ी, एग्जैक्ट सेम गाड़ी एक जगह ज़ीरो स्टार ले आई, आपने खुद ही देख लिया जो जी एन कैप में फाइव स्टार्स थी। अब हम बेसिक चीज़ों की बात कर लेते हैं। वो ये है कि जो ई एस सी है उसमें मेरे को लगता है वो Z two variant base variant से होना ही चाहिए, वो जेड फोर से आता है। तो इतनी ऊंची गाड़ी है, लंबी चौड़ी गाड़ी, उसमें आप E S C base variant में नहीं दे रहे तो इट्स अ शेम। बहुत ही छोटी सी चीज़ है, दे देनी चाहिए। और बाकी सिक्स एयर बैग्स भी जो है थोड़े नीचे वेरिएंट से स्टार्ट हो जाने चाहिए क्योंकि वो ज़रूरी होते हैं। अगर आपका शेल अच्छा भी है लेकिन फिर भी six air bags are needed. क्योंकि ये स्कॉर्पियो एन एक अपडेटेड स्कॉर्पियो है तो उसकी जो सबसे बड़ा इशू था वो इसमें सुधारा गया है, which is ride and handling. तो हम उसकी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ हम करते हैं राइड की बात। तो मैं इसमें आगे ऑब्वियसली बैठ के चलाई है काफ़ी, और मैं अच्छे खासे टाइम तक इसमें पीछे भी बैठा हूँ। तो उसमें मेरे को सबसे बेस्ट जो चीज़ लगी वो इसकी चीज़ थी इसका रोबस्टनेस। मतलब आप कितना ही बड़ा गड्ढा है, आप उसके ऊपर से इतने प्यार से निकलोगे तब आपको बेसिक फ़र्क पता चलेगा। एक जो नॉर्मल 20 लाख 18-20 लाख की क्रॉसओवर्स आती हैं उनमें और इस पर्टिकुलर गाड़ी में, क्योंकि इसमें लैडर ऑन फ्रेम शैसी है और इसका सस्पेंशन भी उसी हिसाब से ट्यून है। अब मैं आपको एक बहुत सिंपल सी चीज़ बताऊं, ये मेन डिफरेंस है XUV700 में। XUV700 इतनी रोबस्ट नहीं फील होती, अगर आप कंपेयर भी करोगे ना दूसरी क्रॉसओवर्स से, तो XUV700 अगर यहाँ रोबस्टनेस में है, उसके ऊपर सफारी है और उसके भी ऊपर आपकी स्कॉर्पियो एन है। सबसे एक और मुझे बहुत बढ़िया चीज़ लगी वो ये कि ये तेरह चौदह हज़ार किलोमीटर चली हुई गाड़ी थी, लेकिन इसमें सस्पेंशन नॉइज़ बिल्कुल नहीं थी। अब इसमें एक ट्रिक है कि जब तक आपका सस्पेंशन ठीक है, कोई इश्यूज नहीं है, तो सस्पेंशन नॉइज़ भी बहुत कम आती है। मतलब गड्ढे के ऊपर से कोई रैटलिंग की आवाज़ नहीं, कोई सस्पेंशन नॉइज़ नहीं।
तो उस वजह से आपका एक्सपीरियंस ऐसा होता है कि आपको बहुत रिच फील होता है। तो इसका मेन टेक्निकल रीजन क्या है? सो, इसमें एफडीडी सस्पेंशन आया है which is frequency dependent damping. उस वजह से क्या होता है कि आपकी जो फ्रीक्वेंसी ऑफ पॉट होल्स है उसकी वजह से आपकी डैम्पिंग डिसाइड होती है सस्पेंशन की, और इसी वजह से आपकी Ride Quality के साथ साथ हैंडलिंग भी बहुत बढ़िया हो जाती है। पुरानी वाली आपने स्कॉर्पियो की मूवीज़ और इवन वीडियोस देखी होंगी जिसमें बहुत टेढ़ी मेढ़ी काट के वो पलट जाती थी। तो ये अभी इशू इस पर्टिकुलर Scorpio-N के साथ नहीं है, क्योंकि बहुत सिंपल सी चीज़ है। एफडीडी में क्या होता है कि जब आपका लोड धीरे धीरे पड़ेगा सस्पेंशन पे तो वो टाइट हो जाएगा, और एकदम से पॉट होल आएगा तो वो सॉफ्ट हो जाएगा। तो इस वजह से गड्ढों पे सॉफ्ट और कॉर्नर्स पे टाइट हो जाता है। अब इसकी आग, आगे हम बात करेंगे हाई स्पीड स्टेबिलिटी वगैरह में। इवन इसके कुछ सस्पेंशन कंपोनेंट्स एल्यूमिनियम के बनाए गए हैं। आप नीचे से देखोगे तो एल्यूमिनियम कंपोनेंट से क्या होता है कि आपका अनस्प्रंग मास जो व्हील्स के अराउंड है वो कम होता है, तो गाड़ी ज़्यादा चिपक के चलती है, सस्पेंशन अच्छा काम करता है क्योंकि सस्पेंशन हल्का होता है वेट में, लेकिन Performance में वो बहुत ही बेहतरीन होता है। एक बैलेंस होता है बेसिकली Ride Quality का, वो इवन आप फॉर्च्यूनर देखो उसकी हाई स्पीड स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है, लेकिन उसकी Ride Quality बहुत ख़राब सी फील होती है। ये बैलेंस सबसे पहली बार एंडेवर में आया था, और उसी तरीके का हिसाब किताब आपको Scorpio-N में इतने कम प्राइस में देखने को मिलता है, जहाँ पे हैंडलिंग और Ride Quality का बहुत अच्छा बैलेंस है। अब हम कर लेते हैं हैंडलिंग की बात। अगर सिटी स्पीड्स पे देखोगे तो आपको सबसे पहली चीज़ फील होगी कि आपका स्टीयरिंग इतना लाइट है, इतना लाइट है। तो जो हम पहले सोचते नहीं थे कि हमारे दिमाग में था कि कोई गांव वाला होगा या फिर कोई बाउंसर होगा वही चला रहा है स्कॉर्पियो, लेकिन इस पर्टिकुलर Scorpio-N में आप जो है वो ऑफिस गोइंग लोगों को भी देखोगे, इवन न्यूबीज को भी देख सकते हो कि वो बहुत ही जल्दी यूज टू होके शहर के ट्रैफिक में भी चला पाएंगे। तो वो जो चीज़ है स्टीयरिंग की, वो काफ़ी लाइट हो गई है। और दूसरी चीज़ मैंने एक चीज़ नोटिस करी वो ये कि हमारी जो लीगल स्पीड्स होती है, मतलब हंड्रेड वन ट्वेंटी के आसपास, तब तक इसका ओवरऑल स्टेबिलिटी भी बहुत शानदार रहती है। तो इस वजह से क्या होता है कि जब आप हंड्रेड के आसपास भी नाइन्टी हंड्रेड पे जब मैंने लेन स्विच करी तो उतना ज़्यादा बॉडी रोल मेरे को फील नहीं हुआ जितना होना चाहिए इस, इसकी हाइट के हिसाब से। तो this is a very predictable handler, और वो सारी चीज़ें आपकी एक काफ़ी टॉर्शनली रिजिड शैसी और प्लस एफडीडी सस्पेंशन को बेसिकली रोल जाता है, तो इस वजह से काफ़ी प्रेडिक्टेबल हो गई। अब देखिए मेन फ़र्क जो लोग सोचते हैं एक्सयूवी में और स्कॉर्पियो में ये है कि एक्सयूवी और थोड़ी ज़्यादा, मतलब 140, 150, 160 तक उसमें आपको बॉडी रोल काफ़ी कम फील होता है, लेकिन यहाँ पे लीगल स्पीड्स में अगर आप चलाते हो 100 120 के नीचे तो आपको लिटरली मैं बताऊँ कि कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं फील होगा, और आपको ये भी ऐसी लगेगी कि अच्छी चल रही है, जो पुरानी वाले स्कॉर्पियो में बहुत ही इधर उधर उथल पुथल हो जाती थी।
जब आप हाई स्पीड्स पे जाते हो तो उतना जो स्टीयरिंग का फीडबैक वगैरह है वो उतना खास नहीं आता है, लेकिन स्टीयरिंग ठीक ठाक वे अप हो जाता है, नाइन्टी हंड्रेड पे वेट आ जाता है स्टीयरिंग पे ठीक ठाक। लेकिन वो जो फील एंड फीडबैक एक्चुअल में उतनी ज़रूरत भी नहीं है इतना शार्प स्टीयरिंग होने की, क्योंकि इतनी हाई ग्राउंड क्लियरेंस वाली गाड़ी है तो उसमें ऑब्वियसली थोड़ा सा नर्वसनेस फील हो जाएगी अगर कुछ ज़्यादा ही शार्प हो जाएगा। अच्छा, ये चीज़ एक्सयूवी में फील होती है कि उसका स्टीयरिंग थोड़ा शार्प होना चाहिए, लेकिन वो शार्पनेस की नीड यहाँ Scorpio-N में इतनी है नहीं। So this steering is fine for this car. तो बेसिकली इसकी Ride Quality अगर आप स्लो स्पीड्स पे गड्ढों के ऊपर से जा रहे होते हो तो आपको थोड़ी सी फील होगी कि हाँ हल्की सी ये स्टिफ है, लेकिन as the speeds get better, या फिर अगर आप थोड़ा लोड कर दो पैसेंजर्स, मतलब चार पांच लोग बैठे हो जहाँ पे क्रॉसओवर का सस्पेंशन बैठने लगता है, तो इसका सस्पेंशन और बेटर बिहेव करने लगता है। तो बेसिकली स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा लोग जो मेरे चैनल पे आते हैं वो सब्सक्राइब करे बिना चले जाते हैं। So do subscribe to the channel. अगर इतनी देर वीडियो देखी ली है तो सब्सक्राइब भी कर दो। अब नेक्स्ट चलते हैं हम overall engine and gear box पे। तो ये पर्टिकुलर टॉपिक बहुत ही मेरा फेवरेट है बिकॉज यहाँ पे मेरे को ज़्यादा दिक्कतें नहीं दिखी। अगर आप इंजन देखें तो 380 न्यूटन मीटर टॉर्क पेट्रोल में, 400 प्लस न्यूटन मीटर टॉर्क डीजल में, तो आपको कहीं भी ये चीज़ नहीं फील होगी कि यार मेरे को कुछ लैक हो रहा है, मतलब जिस पर्टिकुलर फील के हिसाब से गाड़ी बनी है। दूसरी चीज़ ये, बेस्ट चीज़ ये कि इसमें सारे gear box options, diesel, manual, automatic, petrol, automatic, manual, सब कुछ अवेलेबल है। और इस पर्टिकुलर टाइम मैंने इसका डीजल ऑटोमेटिक चलाया था। पेट्रोल में आपको बस और बस एफिशिएंसी वाला हिसाब किताब होगा, मैं आपको बता देता हूँ कैसे। तो जो डीजल है, मैंने जब बहुत प्यार से चलाई रीसेट करके ओवरऑल, तो मेरे को थर्टीन, थर्टीन पॉइंट टू, थर्टीन पॉइंट फाइव का इसने डीजल ऑटोमेटिक ने एवरेज दिया था। अब आप ये मान लो कि नॉर्मल एवरेज इसका ग्यारह के अराउंड आता है, ठीक है। अब तो देख ही लो, अगर आप पेट्रोल लोगे तो इसका चार पाँच किलोमीटर पर लीटर अगर आपने और कम कर दिया तो समझ लो कहाँ एवरेज पहुँच जाएगा। और क्योंकि ऑटोमेटिक जो है वो इसका टॉर्क कन्वर्टर है, तो उस वजह से थोड़ा एवरेज और कम हो जाता है ऑटोमेटिक में। बट हम इसके बारे में आगे बात करेंगे कि आपको कौन सी लेनी चाहिए, तो उस पर्टिकुलर चीज़ में आपको थोड़ा अंत तक रुकना पड़ेगा। अब नॉर्मल अगर हम कैरेक्टरिस्टिक्स की बात कर लें तो नॉर्मली हमने ये चीज़ देखी है कि या फिर इंजन फास्ट होता है और उतना रिफाइंड नहीं होता, या फिर अगर बहुत रिफाइंड इंजन है तो वो उतना फास्ट नहीं फील होता। ये इंजन सबसे बढ़िया चीज़ है महिंद्रा की कि गियर बॉक्स हो, चाहे इंजन हो, चाहे अंदर आवाज़ हो और चाहे इसका ओवरऑल Performance हो, सब कुछ बिल्कुल सही फील होता है। नो टैंट्रम्स, नो दिक्कत। इवन गियर बॉक्स भी एकदम ठीक टाइम, एकदम सही स्पीड में ओवरऑल रिएक्ट करता है, स्लो स्पीड्स पे, हाई स्पीड्स पे, तो देयर इज़ नो इशू।
इस वजह से I am fully satisfied with overall combination. अब हम बात कर लेते हैं डिज़ाइन और रोड प्रेजेंस की। तो रोड प्रेजेंस में तो आप किसी भी इसके आसपास क्रॉसओवर खड़ी कर दो, इट विल टावर इट। तो बेसिकली बात यह है कि ये सिर्फ ईगो वाली बात नहीं है। मैंने अपने सेडान और क्रॉसओवर के कंपैरिजन में बताया भी था कि जब आप ऊंचा बैठते हो तो आपको ज़्यादा दूर तक दिखाई देता है, उस वजह से ओवरऑल Safety भी जो है सही हो जाती है। और अगर आप इसका एर्गोनॉमिक्स पैकेज देखोगे, जहाँ पे आप सीटिंग है, जहाँ पे आपकी, वहाँ पे आपको इतना दूर तक इतना क्लियर दिखाई देगा, तो उस वजह से इसकी जो हाइट है वो आपको ओवरऑल मैन्यूवरेबिलिटी में बहुत अच्छी रहती है। और दूसरी चीज़, इवन हाईवेज पे भी आपको ऐसा फील होता है कि आप एक मिनी ट्रक चला रहे हो। चारों कॉर्नर्स की अच्छी visibility है। अब हम कर लेते हैं एक बहुत ही controversial topic which is design. तो बेसिकली डिज़ाइन इज सब्जेक्टिव, आपको पसंद है नहीं पसंद है। तो मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है उस हिसाब से इसका जो फेस है वो थोड़ा सैड फील होता है। ओवरऑल डिज़ाइन आगे से देखें या पीछे से देखें, वो मुझे पुरानी वाली स्कॉर्पियो की ज़्यादा बेटर लगी थी। इसमें आगे से लाइट्स जो हैं वो उतनी अच्छी दिखने में नहीं लगती हैं, उतनी बुच नहीं लगती हैं दिखने में। और पीछे से उन्होंने चाहा कि भाई वॉल्वो बना देते हैं, लेकिन वो मीम मटेरियल वैगन आर बन गई। वो तो चीज़ें आपको पता ही हैं। So design is not for my taste, but the overall road presence जो है गाड़ी की, इवन अंदर बैठने पे भी आपको बहुत ही कॉन्फिडेंट फील कराती है। तो this is a big thumbs up. तो अब Features एंड Space में आ जाते हैं। तो आपको ये चीज़ पता ही होगी कि जो बेसिक Features होते हैं, जैसे एक छोटी सी सनरूफ हो गई, वायरलेस चार्जिंग हो गई, जो बहुत ही बेकार फीचर है by the way, phone heats up, and उसके बाद Android Auto, Apple CarPlay wireless हो गया है इसमें, और जो इवन आपकी सीट्स भी इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल हैं, तो ये सब आपको आ जाता है इस गाड़ी में, नो इश्यूज़। मतलब ऐसा कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। इवन जो अगर आप हायर एंड मॉडल पे सोनी का सिस्टम देख लो, इवन मिडिल मॉडल में जो आपको बेसिक सिस्टम आता है म्यूजिक सिस्टम, वो भी ठीक है चलने में। इसमें बस एक चीज़ है, कुछ कुछ Features की फंक्शनैलिटी में इशू है, जैसे आपका जो रियर कैमरा है उसकी फीड उतनी अच्छी नहीं आती है, वो थोड़ा लैग करता है, आप उस पर्टिकुलर जगह तक पहुंच जाओगे और थोड़ी देर में पहुंचेगा, ठीक है। लेकिन एज सच जो सबसे अच्छी चीज़ लगी मुझे Features में वो ये है कि जो इसका पीछे वाले एसी वेंट्स हैं उसमें कंप्रेसर ही अलग लगा है, तो पीछे वाले लोगों को बहुत जल्दी ठंडा करता है। आप नॉर्मल क्रॉसओवर्स में देखोगे ना तो पीछे लिटरली वेंट्स होते हैं और वो सिर्फ और सिर्फ हवा फेंकते हैं, उसमें अलग से एसी का यूनिट नहीं होता। इसमें है, इस वजह से इसकी एसी Performance काफ़ी अच्छी है। अब अगर हम बेसिक कंफर्ट की बात कर लें तो उसमें आपको फ्रंट वाली सीट में लंबर एडजस्टमेंट मिल जाता है। भाई बहुत चाहता हूँ मैं कि और भी गाड़ियों में आए, जो बेसिक क्रॉसओवर सेडान्स वगैरह हैं उसमें भी आना चाहिए एक लंबर सपोर्ट का ऑप्शन जो इसमें आता है। So front seats no issues. Rear seats में आप देख ही सकते हो कि मेरे हाइट के हिसाब से मैंने आगे वाली सीट एडजस्ट कर रखी है, उसमें मेरे को इतना Space मिल रहा है। वो जो Space है वो मुझे खुद ज़्यादा खास नहीं लगा। पीछे वैसे तीन लोग तो बैठ सकते हैं, लेकिन नी रूम में या फिर ओवरऑल सेंस ऑफ Space में अगर देखा जाए तो जितनी बड़ी ये बाहर से है उतना Space अंदर नहीं है गाड़ी में। इवन Space की बात कर लें, जो जो थर्ड रो है वो भी बस बच्चों के लिए है और उसमें बड़े लोग तो काफ़ी क्लॉस्ट्रोफोबिक फील करेंगे, नीज़ उनकी आगे लगेंगी। अगर आप बूट Space भी देख लो तो क्योंकि ये अजीब सा फोल्ड होता है तो उस वजह से जो ओवरऑल यूजेबल बूट Space है थर्ड रो के फोल्ड करने के बाद भी वो एक नॉर्मल क्रॉसओवर जितना है, मान लो कुशाक जितना, ठीक है। तो ओवरऑल जो Space का मैनेजमेंट है वो उतना अच्छी तरीके से नहीं किया गया है, maybe due to the chassis underboarded, और ओवरऑल ये डिज़ाइन उतना कोहेसिव नहीं है जितना होना चाहिए। थोड़ा ज़्यादा Space निकाल सकते थे, but it's wide enough for three people at the back. एक स्पेशल मेंशन मैं देना चाहूँगा इसके ओवरऑल इंसुलेशन को। तो अगर आप टायर्स ध्यान से देखो तो M R F Wanderer tyres जो इसके लगे हैं वो अच्छे खासे ब्लॉक्स हैं उसमें, फिर भी वो ब्लॉक्स आवाज़ करते हैं और अंदर उतनी आवाज़ नहीं आती केबिन में। मैंने 90 तक देखा है, 90 की स्पीड तक इसमें बहुत ज़्यादा रोड नॉइज़ नहीं आती, क्योंकि जो अंदर व्हील वेल्स में पैटर्न लगा है वो ऐसा आपको लगता है कि वेलवेट लगा रखा है, मतलब काफ़ी मोटी चादर लगा रखी है उस पर्टिकुलर कवरिंग की जो व्हील वेल्स में लगी है। इस वजह से आपको ब्लॉक पैटर्न टायर्स होने के बावजूद उतनी रोड नॉइज़ नहीं आती, which is a special thing to mention. तो जैसे मैंने आपको सस्पेंशन के टाइम पे बताया था कि मैं ओवरऑल Reliability में इसको पॉइंट को ज़रूर लाऊंगा, वो ये है कि इसका जो सस्पेंशन है, अब देखिए किस्मत ख़राब है किसी की तो भाई कुछ ना कुछ इशू हो जाते हैं हर गाड़ी में, लेकिन यहाँ पे थोड़े ज़्यादा लोगों की किस्मत ख़राब रही है सस्पेंशन में। तो जैसे XUV में इश्यूज़ थे वैसे यहाँ पे सस्पेंशन नॉइज़ के किसी किसी यूनिट में इश्यूज़ आए हैं, और उस वजह से क्या होता है कि ओवरऑल आपका एक्सपीरियंस बहुत ही ख़राब सा हो जाता है, ठीक है। तो जिसके आए हैं इश्यूज उसमें क्या है कि आपका सस्पेंशन का कोई ना कोई चीज़ ढीली पड़ जाती है, जिससे रनिंग में दिक्कत आती है और आपको अनॉयज आती रहती है। जो मैंने यूनिट चलाई थी वो तेरह चौदह हज़ार किलोमीटर चली हुई थी, लेकिन उसमें इतनी सी भी नॉइज़ नहीं थी सस्पेंशन में। तो अगर आपकी इस तरीके की गाड़ी है then you are good to go, लेकिन अगर आप उन चुनिंदा लोगों में से हैं जिसमें नॉइज़ है तो महिंद्रा वाले से ठीक करा लेना। अब आ जाते हैं हम दूसरी चीज़ों पे कि जैसे मान लो आपका फ्यूल की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, तो मैंने बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ देखे हैं जिसमें गाड़ी बंद हो गई और बेड पे चढ़ानी पड़ी, ठीक है, सर्विस सेंटर ले जाना पड़ा। तो थोड़े ख़राब फ्यूल पे इसमें थोड़े से इश्यूज़ आ जाते हैं, स्पेशली डीजल वाले वेरिएंट में। अब ये चीज़ महिंद्रा को भी सॉर्ट करनी चाहिए क्योंकि after all it's an Indian car, यहाँ पे अजीब अजीब तरीके के फ्यूल्स मिलते ही हैं। और तीसरी चीज़ जो मेरे को Reliability में लगी वो ये कि अगर आप इसका 18 लाख रुपए से ऊपर आप खर्च कर रहे हो तो don't go for manual, automatic पे ही जाना। Because मैं आपको बताऊं क्यों, मैंने ऐसे बहुत ज़्यादा केसेस देखे हैं जहाँ पे जो क्लच मैनुअल में दबाया और वो दबा ही रह गया। तो क्लच के इश्यूज मैनुअल में इवन पेट्रोल डीजल दोनों में आए हैं। और उसमें क्या होता है कि अगर आप हल्का सा भी अगर आपको है दिमाग में कि मेरे को थोड़ा ट्रैफिक आ जाता है बीच बीच में, तो directly go for the automatic, spend those extra bucks, but आपको ऑटोमेटिक ही लेना चाहिए, मैनुअल में क्लच का इशू है। अब हम लास्ट टॉपिक पे आ जाते हैं। देखिए, बहुत लोगों का ये सवाल रहता है क्योंकि जब आदमी सारे ऑप्शंस देखता है तो एट द एंड इसमें और XUV700 में आके थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि इसका डायरेक्ट कॉम्पिटिटर तो है ही नहीं। यही बेस्ट चीज़ है Scorpio N की कि इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में फाइव प्लस टू सीटर, एक प्रॉपर रियर व्हील ड्राइव या ऑल व्हील ड्राइव आपको एसयूवी नहीं कोई दे रहा है मार्केट में। तो this is why this is a special vehicle, ठीक है। इसके अगर थोड़े महिंद्रा प्राइस भी बढ़ा दे तब भी इसको लोग लेंगे, because it is a niche of its own. दूसरी चीज़ हम आ जाते हैं, अगर XUV से कंपेयर करेंगे तो जिसका दिमाग एकदम क्लियर है कि बेसिकली उसको गाड़ी से क्या चाहिए और वो देखे कि आपको हाई स्पीड स्टेबिलिटी से उतना ज़्यादा मतलब है कि आपको स्टर्डीनेस से। स्टर्डीनेस में मैं बहुत सिंपल से आपको बता देता हूँ स्कोर, कि यहाँ अगर XUV700 है तो इसके ऊपर हैरियर है और इसके और ऊपर Scorpio N है जो आपको तेज़ी से गड्ढों के ऊपर से निकाल दे, सब कुछ कर दे और अंदर आपको उतना फील ना हो। लेकिन अगर आप हाई स्पीड स्टेबिलिटी देखो तो इसका जस्ट रिवर्स हो जाता है, ठीक है। यहाँ Scorpio N है, पर मैंने आपको बताया हंड्रेड वन ट्वेंटी तक ठीक चलती है, उसके हल्की सी ऊपर हैरियर है जो उससे और स्टेबल है हाई स्पीड स्टेबिलिटी में, और सबसे ऊपर XUV700 आ जाती है जो बहुत ही चिपक के चलती है रोड से, काफ़ी इलीगल स्पीड्स पे भी। तो ये बेसिक क्राइटेरिया आ जाता है आपको दोनों में से क्या चुनना है, ठीक है। तो अब दूसरी चीज़ आ जाती है प्राइस पॉइंट। तो क्योंकि XUV700 में ज़्यादा Features हैं और वो Features जैसे पैनोरामिक सनरूफ वगैरह उनकी वैल्यू ज़्यादा होती है, तो अगर आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने हैं, मतलब आपके दिमाग में है कि मुझे अपना यूसेज नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है दोनों मैं इस्तेमाल कर लूँगा, लेकिन मेरे पास ज़्यादा पैसे हैं, 25-26 लाख रुपीज़ से ज़्यादा है, तो Features के अकॉर्डिंग आपको XUV700 लेनी चाहिए। उसके Features they are worth the extra amount. But जो Scorpio N के Features हैं, जैसे आपको ऊपर वाले वेरिएंट्स में छोटी सी सनरूफ मिल जाएगी, है ना, और रगड़ गाड़ी में आपको जो है वो कुछ कुछ एक्स्ट्रा Features मिल जाएंगे, उससे अच्छा आप एक मिडिल मॉडल लो और 25 के आसपास आप Scorpio N ले सकते हैं और उसके ऊपर आप XUV700 पे जा सकते हैं। तो these are the basic differences between these two car. आपको वीडियो कैसी लगी? अगर कोई भी चीज़ मेरे से Scorpio N के बारे में छूट गई हो तो do let me in the comments below, मैं उसका जवाब आपको कमेंट्स में ज़रूर दूंगा। और अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक, बहुत अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब टू द चैनल। अगली वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।